Welcome back, नमस्कार, राम राम, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। और क्या चल रहा है सबकी ज़िंदगी में, सब राजी खुशी? तो आज मैंने जी फाइव की एक वेब सीरीज देख के कंप्लीट की है। वेब सीरीज का नाम है ब्लैक विडोज। पर्सनली ठीक ठाक वेब सीरीज है, आप देख सकते हैं जी फाइव पर। अब बात कर लेते हैं इस मूवी के रिव्यू के बारे में कि क्या खास है, क्यों देखनी चाहिए, क्या ऐसी चीज़ें हैं इस वजह से नहीं देखनी चाहिए और क्यों ये और वेब सीरीजों से अलग है, क्या घटिया है, क्या अच्छा है, वो सभी कुछ मैं आपको इस रिव्यू में बताने वाला हूँ। जी फाइव की ये वेब सीरीज प्रोडक्शन वैल्यू के हिसाब से बहुत बेहतरीन है, यानी पैसा जिन्होंने लगाया है इस वेब सीरीज में काफ़ी अच्छा पैसा लगा करके अच्छी वेब सीरीज बनाने की कोशिश की है। काफ़ी अच्छे सेट है, काफ़ी अच्छे घर, लेविश लाइफस्टाइल दिखाने की कोशिश की है कैरेक्टर्स की, वो उनके साथ न्याय करता है। प्रोडक्शन वैल्यू के नाम पर यह वेब सीरीज काफ़ी अच्छी है। क्यों देखनी चाहिए इस बारे में अगर हम बात करें तो वैसे भी बॉलीवुड में women centric web series movies कम ही बनती है, यानी महिलाओं को मध्य में रखकर बहुत कम टॉपिकों पर ध्यान दिया जाता है। उनके समस्याएं, उनकी जो समस्याओं का हल है वो वेब सीरीज के द्वारा समाज को दिखाया जाना, ऐसा बहुत ही कम वेब सीरीज और मूवीज में किया जाता है। इसमें कुछ हद तक थोड़ी बहुत वीमेंस की समस्याएं दिखाई गई हैं, यानी महिलाओं की अगर आप इक्का दुक्का समस्याएं हैं वो इसमें देख सकते हैं। अब ये वेब सीरीज क्यों नहीं देखनी चाहिए ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि ये वेब सीरीज धीरे धीरे अपने मुद्दे से भटक जाती है, यानी आपको जो चीज़ दिखाने की कोशिश की है वो बेसिकली एंड तक आपके सामने प्रेजेंट ही नहीं हो पाता। अब बात कर लेते हैं इस वेब सीरीज की स्टोरी के बारे में, किस स्टोरी पर यह बेस्ड है। तो तीन महिलाएं इसमें दिखाई गई हैं जो कि अपने पतियों द्वारा बहुत ही ज़्यादा प्रताड़ित है, वो उनसे परेशान हो चुकी हैं और इसके लिए वो करती क्या है, वो अपने पतियों से छुटकारा पाने के लिए अपने पतियों को ही ठिकाने लगाने की सोच लेती है, यानी एक प्लान बनाती है जहां उनके पतियों की डेथ हो जाए। इसके बाद शुरू होता है एक ऐसा सिलसिला जहां वो अपनी आज़ाद ज़िंदगी जी रही हैं और वहां पर एक इन्वेस्टिगेशन भी पैरेलल चल रही है। तो इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर को लगता है कि भैया कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर है और अंत तक ये वेब सीरीज आपको वो स्टोरी दिखाने में ही लग जाती है कि किस तरह से किन्होंने मर्डर किया या क्या हुआ, क्या अत्याचार हुए उन वीमेंस, उन महिलाओं द्वारा कैसे बचा जा रहा है या कैसे बचा जा सकता था, इतना प्लान करना, तो वो सब दिखाने में पूरी वेब सीरीज निकल जाती है। यानी महिलाओं की समस्याओं को लेकर के, उस विषय पर लेकर के, उन वैवाहिक जीवन की समस्याओं को लेकर के अगर वो वेब सीरीज बनाई जाती तो और शायद बेहतर हो सकती थी। अब बात कर लेते हैं कि क्या प्लस तीन पॉइंट है और क्या माइनस तीन पॉइंट है जो आपको इस वेब सीरीज में मिलेंगे, जो आप महसूस करेंगे कमियां और जो इसकी विशेषता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग प्लस पॉइंट के बारे में कि सबसे ज़्यादा क्या इस मूवी वेब सीरीज में अच्छा है। अच्छा ये है कि भैया इसकी प्रोडक्शन वैल्यू बहुत अच्छी है, आपको आंखों को सुकून देगी, उनके ड्रेसिंग, क्लोथिंग, फैमिली फंक्शन, सभी के इवेंट्स वगैरह जो आपके सामने विजुअल आएगा काफ़ी आपको अच्छा लगेगा। ऐसा नहीं लगेगा कि लोकेशंस अच्छी नहीं लिए हैं या उनको फैमिलीज़ को ढंग से नहीं दिखाया है, तो वो आपको आंखों को सुकून देने वाला है। दूसरा, दो चार पात्र ऐसे हैं जिनकी एक्टिंग स्किल्स आपको बहुत अच्छी लगेगी, उनका वेब सीरीज में होना आपको अच्छा लगेगा। तीसरा प्लस पॉइंट ये कि इस वेब सीरीज में काफ़ी सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स हैं, यानी बहुत सारे सस्पेंस है, ट्विस्ट वगैरह जो इस वेब सीरीज में आते हैं, कुछ ऐसे ट्विस्ट हैं जो आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, तो जब आप उनको रिवील होता हुआ देखेंगे तो वो आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। अब बात कर लेते हैं कि इसमें नेगेटिव ऐसा क्या है जो आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा। सबसे पहली नेगेटिव चीज़ इस वेब सीरीज की यही है कि ये वेब सीरीज काफ़ी लंबी है। टोटल 12 एपिसोड है, हर एपिसोड लगभग 30 से 35 मिनट का है, तो वो आपको लग सकता है कि काफ़ी बड़ी है, काफ़ी लंबी वेब सीरीज है। सेकंड जो इसमें नेगेटिव पॉइंट है वो ये कि इसकी कास्टिंग बहुत ही अजीब तरीके से हुई है, यानी इक्का दुक्का कैरेक्टर्स को छोड़ करके बाकी किरदारों का अभिनय आप उनसे भावनात्मक रूप से जुड़ाव महसूस ही नहीं करेंगे। कईयों की समस्याओं के साथ आप अपने आप को जोड़ सकते हैं, बाकी के साथ आप कैरेक्टर के साथ जुड़ ही नहीं पाएंगे। तो सेकंड इस वेब सीरीज का माइनस पॉइंट है ये। तीसरा जो माइनस पॉइंट मुझे पर्सनली लगता है वो ये कि इसको इतना लंबा ना बनाकर थोड़ा छोटा किया जाता और थ्रिल और सस्पेंस जो इसमें बरकरार था, इक्का दुक्का जगह पर जो हमें अच्छा लगा था उसको और ज़्यादा मात्रा में दिया जा सकता था, यानी इसको एक बेहतरीन सस्पेंस थ्रिलर बनाया जा सकता था महिलाओं को केंद्र में रख करके। तो ये थे इसके तीन प्लस और तीन माइनस पॉइंट्स। लंबी काफ़ी ज़्यादा है। अब बात कर लेते हैं भैया पेरेंटल गाइडेंस के बारे में कि इतनी लंबी वेब सीरीज में इन लोगों ने क्या दिखाया है। इतनी लंबी वेब सीरीज के अंदर बहुत सारे एडल्ट कंटेंट भी आपको देखने को मिलेगा, तो पेरेंटल गाइडेंस यही है कि परिवार के साथ तो इसे ना ही देखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। परिवार के साथ ही नहीं, ये आप अपने किसी भी फैमिली पर्सन के साथ में बैठकर नहीं देख सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा एडल्ट कंटेंट है, गालियाँ हैं, काफ़ी ज़्यादा न्यूडिटी भरे सीन भी आपको इसमें देखने को मिलेंगे। आप चाहे उन्हें न्यूडिटी के हिसाब से स्तर पर रख सकते हैं, ये कम न्यूडिटी ज़्यादा न्यूडिटी बट है तो फैमिली के साथ देखने से बचें। बाकी अगर ठीक ठाक सस्पेंस थ्रिलर देखना चाहते हैं तो ये बिल्कुल आपके लिए है। थोड़ी सी लंबी ज़रूर है, हो सकता है आप इसे टुकड़ों में देखें, मुझे एक बार में ही देखनी पड़ी आप लोगों के लिए रिव्यू करने के लिए। तो मेरा रिव्यू आपको इस वेब सीरीज के लिए कैसा लगा वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, और किन वेब सीरीज का आप रिव्यू जानना चाहते हैं वो भी मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में बताते रहिए। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाइए मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए सबसे पहले, और बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक समय तक पहुंचते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।